So guys Thor love and thunder हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज की मूवी के रिलीज़ के बाद तुरंत ही रिलीज़ होगा। ओके ओके दो महीने बाद रिलीज़ हो जाएगी। तो मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बनाना मिलता है और सूत्रों के अनुसार हमें thor के मेन कैरेक्टर्स की कॉस्ट्यूम के बारे में बड़ी ही इंटरेस्टिंग खबर मिली है। Hi guys, Thor love and thunder के सभी मेन कैरेक्टर्स की कॉस्ट्यूम की फोटोज मार्केट में आ चुकी है और इसमें हमें पता चला है कि jane foster को सिल्वर रेड क्लोक यानी क्लासिक thor का लुक मिला है, जो एकदम कॉमिक एक्यूरेट है। और इसमें आप म्योनिर पर क्रैक्स देख सकते हो। हो सकता है ये प्रोबेबली वही म्योनिर हो जिसका हेला ने डिस्ट्रॉय किया था। ये हो सकता है कि म्योनिर जेन की वर्दीनेस की वजह से जुड़ गया हो और jane foster को thor की पावर्स दी हो। इसके बाद अगर हम thor के लुक पर ध्यान दें तो ये ब्लू थीम पर बेस्ड है और जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि taika waititi ये मूवी कलरफुल बनाना चाहते हैं तो उसका पहला साइन thor की कॉस्ट्यूम ही है। thor की ये ब्लू कॉस्ट्यूम कॉमिक से इंस्पायर्ड है और Marvel कॉमिक्स में thor के इस सूट को बैटल आर्मर सूट भी कहा गया है। और thor के पास में स्टॉर्म ब्रेकर है तो उसे म्योनिर यूज़ करने तो मिलने नहीं वाला, क्योंकि म्योनिर तो jane foster लेकर घूमेगी। अब बात करते हैं वेलकरी की, तो टेसा थॉम्पसन ने अपनी एक इमेज शेयर की थी जो दिखी थी ब्लैक एंड वाइट कॉस्ट्यूम में, जो दिखने में एक एकदम बेहतरीन थी। अब बात करते हैं ट्रेलर की, तो ये ट्रेलर कब आएगा? तो उड़ते हुए कबूतर से ऐसी खबर सुनने में आई कि Thor love and thunder का जो पहला टीजर है वो हमें तेरह फरवरी को देखने को मिलेगा, क्योंकि यूएस में सुपर बोल गेम होते हैं जिसमें कई ट्रेलर एयर किए जाते हैं, जिसमें Thor love and thunder का भी छोटा सा टीजर दिखेगा। और taika waititi ने मूवी को love story बताया है, तो इसका मेन ट्रेलर हमको फोर्टीन फरवरी को यानी वैलेंटाइंस डे के दिन रिलीज होगा। सो गाइज, इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करते हैं। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और सुपर हीरो की इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। सो गाइज, मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में, तब तक be marvelous.